नमस्कार जी, मैं मंजू और आप सब कैसे हैं? मेरे बहुत सारे भाई बहन ये पूछ रहे कि कौन सी सब्जियाँ कब लगानी चाहिए। तो समर वाली जो सब्जियाँ थी वो जनवरी से लेके मार्च तक हमने लगाई हैं, तो उसी टाइम वो लगाई जाती हैं। तो अब जो है मई भी ख़त्म होने वाला है, आज मई की 26 तारीख है और समझ लो कि मई भी ख़त्म ही हो रहा है। तो अब जो हमें सब्जियाँ लगानी है, बरसात वाली सब्जियाँ, वो हमें जून और जुलाई में कौन-कौन सी लगानी है, तो उसके लिए आप तैयारी कर सकते हैं, मार्केट से सीड ला सकते हैं, क्योंकि ये मई भी अब ख़त्म ही हो रहा है और जून भी जल्दी ही आने वाला है। तो कौन-कौन सी सब्जियाँ लगानी है? तो जो कद्दू वर्गीय सब्जियाँ होती हैं जिनके आगे गोड़ लगा होता है, जैसे हमारा की लौकी हुई, तुरई हुई, करेला हुआ, टिंडा हुआ और वो स्नेक गॉर्ड हुआ, तो ये सब किस्म के इस, इस तरह की बेलें वाली जो सब्जियाँ हैं आप जून में लगा सकते हैं। और उसके साथ साथ आप क्या लगाएंगे, ये आपका ब्रिंजल हुआ, cucumber, cauliflower, okra, onion, same, tomato, peppers, ये सब आप जून में लगा सकते हैं। और जो जुलाई में आप लगा सकते हैं, जितनी भी ये मैंने बेलें जो ऊपर बताई हैं आपको, लौकी, तुरई, टिंडा, करेला और स्नेक गॉर्ड जिसको कि पड़ोल भी कहा जाता है हमारे पंजाब और हिमाचल में, तो बाकी जगहों का मुझे पता नहीं है क्या कहते हैं, तो वो भी आप लगा सकते हैं वो जुलाई में। और उसके साथ साथ क्या आप लगा सकते हैं, खीरा लगा सकते हैं, भिंडी लगा सकते हैं, सेम लगा सकते हैं और टमाटर लगा सकते हैं। तो ये सब सब्जियां आप जून और जुलाई में, जो कि मैंने आपको बता दिया। तो होप करती हूँ कि जो मेरे भाई बहन सब्जियाँ लगाने के शौकीन हैं तो उनको ये मेरा वीडियो ज़रूर पसंद आएगा। ये जो मैंने बेलने लगाई थी तुरई की, तो इसमें मैंने पांच सीड लगाए थे, तो दो तो ये मेरे मैंने आपको बताए थे और दो और निकले थे, तो वो फिर मैंने एक और जगह में शिफ्ट कर दिए थे, तो ये एक बाद में निकल आया। तो इस तरह से मैंने एक प्लास्टिक की इसमें रोड जैसी लगा दी है, ताकि जब ये निकलना थोड़ा बड़ा हो तो मैं इस पे चढ़ाऊंगी। तो फिर इसको कहाँ पे रखना है ये वही मैं करूँगी। तो अब मैं इसको और कहाँ दो जगह में लगाया है वो भी मैं आपको दिखाती हूँ। तो ये देखा आपने, ये तो जो अभी तीन है और दो जो मैंने इसमें से निकाले वो इस वाले पॉट में ये मैंने यहाँ पे ये लगा दिए हैं, ट्रांसप्लांट कर दिए हैं, ये इस तरह से लगा दिए हैं। तो अब ये जो मेरी सब्जियां हैं ये अब जो जून में जैसे लगनी है, तो समझ लो कि मैंने थोड़ा सा ये पहले लगा दी हैं, तो ये बरसात वाली सब्जियां हो जाएंगी। तो बाकी दूसरी भी मैं दिखाती हूँ कितनी बड़ी बड़ी हुई।
ये मेरी लौकी भी जो कितनी सारी जगहों से उखाड़ उखाड़ के इसको लगाया तो ये अब बड़ी होने शुरू हो गई है। ये देखा आपने, ये ये सब होनी शुरू हो गई है। और ये तुरई भी देखो इतनी बड़ी हो गई है और करेला भी ये इस तरह से हो गए हैं, ये आप देख रहे हैं। तो अच्छी ग्रोथ है इसकी। चलो ठीक है, इतनी जगहों से इसको निकाला तो अब आप इनको जून में भी लगा सकते हैं और जुलाई में भी ग्रो कर सकते हैं। तो ये देखिए ये तो मेरे अब भाई बहन जो सब्जियां लगाने के शौकीन हैं वो टाइम को गवाए भी ना, अब जून में ये सब सीड जो भी मैंने सब्जियां बताई हैं वो ला सकते हैं और अपने गार्डन में उगा सकते हैं। धन्यवाद जी, शुक्रिया। अगली अगली बारी मैं किसी और जानकारी के साथ आपके पास आऊँगी। शुक्रिया।